Hello and welcome friends, bracket के ऊपर एक bracket editor आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके मैंने कुछ code लिख रखा है, ये calculator बनाने की coding है, आप देख सकते हैं इस coding को, और इसको आप download कर सकते हैं, free of cost ये download के लिए अविलेबल है, और coding करना और भी ज्यादा आसान हो जाता है, अगर आप bracket का use करते आतो, तो bracket text editor को आप download कीजिए और उसके coding कीजिए, और यहाँ पर जाकर के पहले इसको save कर लेता हूँ, मैं को यहाँ से चलता हूँ, save button पे click करता हूँ, बिल्कुल notepad++ के जैसे ही है, और यह already save हो गया, तो यहाँ पर आप मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ से इसको run करव जावस्क्रिप में, चलिया यह इस calculator को एक बर use करते हैं, देखते हैं क्या होता है, यहाँ पर हम 23 लिखते हैं, और 23 में हम add करना चाहते हैं 66, तो यहाँ पर 66 जैसे ही किया, और is equal to पर click किया, तो अब देखेंगे कि यहाँ पर 89 आ जा रहा है, तो यह बहुत आसान है, easily कर सकते हैं, इसके लिए एक detail वीडियो मैं बनाता हूँ जल्दी, ठीक है, तब तक के लिए keep watching, thank you for watching this video